नमस्कार भाइयों बहनों, एलोवेरा की खेती से किसान बनेंगे लखपति। हर वर्ष करेंगे पाँच लाख दस लाख आ, की बचत। खर्च केवल दस लाख प्राप्त करने के लिए मात्र साल में एक एक लाख रुपया खर्च होगा। एलोवेरा जिसे घृत कुमारी या ग्वारपाठा नाम से जाना जाता है, यह एक औषधीय पौध के रूप में जाना जाता है। इसका प्रयोग शताब्दी ईस्वी से औषधि के रूप में किया जा रहा है। प्राचीन ग्रंथों में भी इसका उल्लेख मिलता है। अच्छे विकास के लिए एलोवेरा के पौधे जुलाई अगस्त में लगाना उचित रहता है। वैसे सर्दियों को छोड़कर पूरे वर्ष इसकी खेती की जा सकती है। एक हेक्टेयर में कम से कम पंद्रह से बीस टन सड़े गोबर की खाद डाल डालनी चाहिए। बरसात में इसके लगे पौधों से छोटे छोटे बहुत से कल्ले निकलते हैं। इनको अलग करके जड़ सहित पौधरोपण के लिए काम में लिया जा सकता है। प्रथम वर्ष पौधरोपण में खर्च आता है, लेकिन एक वर्ष बाद पर्याप्त छोटे छोटे कल्ले निकल आते हैं, जिसका प्रवर्धन आसानी से हो जाता है और इतना पौधा हो जाता है कि आप आप इसे बिक्री भी कर सकते हैं। सीमैप लखनऊ उत्तर प्रदेश में इसकी विस्तृत टेक्नोलॉजी पर ट्रेनिंग दी जा रही है। प्रसंस्करण के के तरीके भी बताए जा रहे हैं और वेराइटियाँ भी उन लोगों ने निकाला है, जिस वेराइटी को लेकर के आप बहुत अच्छी तरह से खेती कर सकते हैं। प्रोसेसिंग के लिए मॉडल भी लगाया गया है, जिसे देखकर समझकर इस खेती को आप आयाम दे सकते हैं। एलोवेरा को कि एक हेक्टेयर में 40-45 टन मोटी पत्तियां प्राप्त होती हैं, जिसका बाजार भाव 25 से तीस हजार प्रति टन है। बाजार का उतार चढ़ाव चलता रहता है। एलोवेरा का पौधा बिना तने का या बहुत छोटे तने का एक गूदेदार और रसीला पौधा होता है, जिसकी लंबाई 60 से 100 सेंटीमीटर तक होती है। इसका फैलाव नीचे से निकलती शाखाओं द्वारा होता है। इसकी पत्तियां भालाकार, मोटी और मांसल होती हैं, किनारे किनारे कांटे जैसे उसमें लगे रहते हैं, जिनका रंग हरा हरा स्लेटी होता है। गर्मी के मौसम में पीले रंग के फूल उत्पन्न होते हैं। हिमपात और पाले का का सामना करने में थोड़ा अक्षम है। आवश्यकता अनुसार निराई गुड़ाई आप करते रहें। वर्तमान में नए नए तरह की बीमारियों के कारण इसकी उत्पादकता की ओर किसानों का ध्यान बढ़ रहा है। देश विदेश की कंपनियों की बढ़ती मांग के कारण भी अब इसकी खेती का विस्तार हो रहा है। कम लागत में अधिक आमदनी के कारण भी किसान इस खेती को की ओर आकर्षित हो रहे हैं। इसे कोई जानवर नहीं खाता है, तो इसलिए और कोई बहुत ज़्यादा बीमारियां भी नहीं लगती अगर आप ऑर्गेनिक तरीके से जैविक विधि से करते हैं।
ग्वारपाठा, जिसको हम एलोवेरा कह रहे हैं, एलोवेरा का जैविक खेती में बहुत व्यापक प्रयोग आ रहा है। कीटनाशी दवा बनाने में, मिट्टी का का उर्वरा बढ़ाने में, ये इससे बहुत तरह से इसका सत निकाल करके जैविक खेती में किसान जो कास्ट ऑफ कल्टीवेशन है उसको कम कर रहे हैं। घृत कुमारी का उपयोग मानव सौंदर्य प्रसाधन और उपचारात्मक प्रभावों के संबंध में करने लगा है। सौंदर्य एवं दवा उद्योग इसके चिकित्सीय गुणों का निरंतर दवा दावा कर रहे हैं। घृत कुमारी का स्वाद बहुत कड़वा होता है, यद्यपि इसके जेल का प्रयोग व्यावसायिक रूप से उपलब्ध नहीं है अभी।